कांग्रेस भी उत्तर प्रदेश के अंदर दलित स्वाभिमान यात्रा निकालकर दलित वोट बैंक को साधने की कोशिश कर रही है। कांग्रेस इस यात्रा के जरिए गांव-गांव जाकर दलित परिवारों की समस्याएं जानेगी। कांग्रेस ने उनके लिए क्या कुछ आज तक कार्य किए हैं ये बताएगी। इस पर कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू से खास बातचीत की हमारे संवाददाता रामानुज भट्ट ने। देखिए।
उत्तर प्रदेश में कांग्रेस अब स्वाभिमान यात्रा निकाल रही है। दलितों के उत्थान के लिए, दलितों के स्वाभिमान के लिए इस यात्रा को रखा जा रहा है। हमारे साथ मौजूद है अजय कुमार लल्लू जी, प्रदेश अध्यक्ष हैं। सर, दलित के लिए जो ये स्वाभिमान यात्रा निकाली है, आखिर क्या उद्देश्य है इसका?
नहीं, देखिए, दलित भाइयों के बीच में जाना, उनके अधिकारों के लिए जागरूक करना और पिछले समयों में जो कांग्रेस पार्टी ने उनको अधिकार दिए हैं, चाहे वो जमीन के आवंटन का मामला हो, चाहे उनको नौकरी में आरक्षण का मामला हो, या और तमाम जो क्रांतिकारी बदलाव कांग्रेस पार्टी ने अपने समयों में, चाहे यूपीए गवर्नमेंट में जो भी कार्य किए, उनको जनता तक, उनको घर घर तक पहुंचाने का प्रयास किया जाएगा। और मैं समझता हूं कि आज दलित भाइयों के सम्मान में कांग्रेस पार्टी मजबूती के साथ, चाहे वो हाथरस का मुद्दा रहा हो या अन्य किसी भी मुद्दे पर, कानपुर देहात का मामला हो, कांग्रेस पार्टी ने आदरणीय प्रियंका गांधी जी ने मजबूती के साथ उनकी आवाज को उठाई है और संघर्ष किया।
वहीं अगर देखा जाए कि आपने पहले ओबीसी सम्मेलन कर रहे हैं, लगातार जो करते जा रहे हैं, दलितों का सम्मेलन हो जाए, दलितों के लिए यात्रा निकलेगी, सवर्णों की क्या बात की, सवर्णों के लिए आखिर क्या स्ट्रेटजी है आपकी? क्योंकि माना जाता है कि कांग्रेस ने सबसे ज्यादा मुख्यमंत्री जो है ब्राह्मण समाज से दिए, सवर्ण समाज से दिए, उनके लिए क्या आप किस तरीके से क्या आप लोग स्ट्रेटजी बना रहे हैं?
देखिए, कांग्रेस पार्टी किसी जाति और किसी धर्म की पार्टी ने सबको लेकर चलने वाली पार्टी है और सबको बराबर का दर्जा दिया है, संगठन में हो, चाहे टिकटों में हो या अन्य जगहों पर हो, बराबर का प्रतिनिधित्व देने का काम किया। और मैं समझता हूं कि कांग्रेस नीति की बात करती है, गांव की बात करती है, कांग्रेस जो कार्यक्रम है उसकी बात करती है, कांग्रेस गांव, गरीब, खेत खलिहान और किसानों की आवाज को बुलंद करती है। और मैं समझता हूं कि कांग्रेस पार्टी सभी लोगों को एक साथ लेकर चलने का कार्य करती है।
तो ये थे अजय कुमार लल्लू जी ने साफ तौर पर बोला कि उत्तर प्रदेश के अंदर अगर बात की जाए कि उत्तर प्रदेश में तमाम वो नीतियां हैं जो गरीब, किसान और इसके साथ साथ जिस तरीके से बेरोजगारी है उसको लेकर वो जमीन पर जाएंगे। हालांकि जो स्वाभिमान यात्रा निकलेगी दलितों के लिए, उनको बताएंगे नीतियां कि आखिर केंद्र सरकार ने जब तक यूपी की सरकार रही है उन्होंने क्या क्या उनको लाभ दिया है और इससे कहीं ना कहीं एक वोट बैंक साधने की कोशिश की जा रही है। कैमरा शैलेश पांडे के साथ रामजी भट्ट, जनतंत्र टीवी, लखनऊ।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.